This video is sponsored by V-Guard.
पवन कुमार जुड़ रहे हैं मेरे साथ, जनरल सेक्रेटरी हैं भारतीय मजदूर संघ के। तो Vishwas Pathak, सबसे पहले तो मुझे ये समझा दीजिए कि आपने OPS को लेकर कौन सी कमेटी बनाई जिसका जिक्र देश के गृह मंत्री कर रहे हैं?
देखिए, लास्ट बजट सेशन में बजट के समय ही अर्थमंत्री माननीय निर्मला सीतारमण जी ने अनाउंस किया था कि सेक्रेटरी फाइनेंस इनकी अध्यक्षता में सेक्रेटरी एक्सपेंडिचर, सेक्रेटरी डीओपीटी की एक कमेटी बनाई थी। कमेटी इसलिए बनाई थी कि जो न्यू पेंशन स्कीम है, न्यू पेंशन स्कीम लागू करने के बाद में ओल्ड पेंशन स्कीम की जब वापस से जिक्र हुआ तो क्या हम न्यू पेंशन स्कीम में ऐसे कुछ प्रावधान कर सके जिसके तहत ओल्ड पेंशन स्कीम समान बेनिफिट लोगों को मिले। ये कमेटी रिकॉर्ड पे उसी का सिर्फ जिक्र किया और कुछ नहीं।
नहीं, लेकिन ये तो NPS की समीक्षा के लिए कमेटी थी, उस समय OPS का कोई जिक्र नहीं था। मैं पूरा भाषण सुन रही थी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण का। There was no mention of NP, uh, OPS then.
तन के साथ मन को जगाओ वी गार्ड वाटर हीटर्स के संग। We guard.
NPS की समीक्षा के लिए कमेटी बनी जिसकी रिपोर्ट का भी कुछ अता पता नहीं।
नहीं, नहीं, NPS की समीक्षा करने की जरूरत क्यों पड़ी?
हम्म।
क्योंकि जब डिमांड आई कि OPS जो थी, ओल्ड पेंशन स्कीम थी, उसके समान बेनिफिट हमें मिलना चाहिए, तो ये कमेटी बनाई गई और कमेटी की जांच चल रही है, उसका रिपोर्ट आएगा। देखिए, भारतीय जनता पार्टी कोई पेंशन स्कीम के खिलाफ नहीं है।
हम्म।
2004 में जब पूरा नेशनल लेवल पे कंसेंसस बना कि old pension scheme is going to become liability, इसको हमको कुछ करना पड़ेगा, तो सर्वपक्ष ने उसको कंसेंट दिया और 2004 से हमने NPS लागू की।
हम्म। हम्म।
उसके बाद 11 साल तक किसकी सरकार थी? क्यों नहीं मनमोहन सिंह ने या चिदम्बरम जी ने वापस से OPS लाई?
नहीं, ये सवाल ठीक है, लेकिन उसके पहले एक और सवाल है Vishwas Pathak.
सवाल यह है कि Congress अभी मजबूर हो गया।
आप कह रहे हैं कि BJP अगेंस्ट नहीं थी, विरोध में नहीं थी, तो वित्त मंत्री, वित्त राज्य मंत्री भगवत कराड़ कह रहे थे कि भाई OPS पर कोई प्लान नहीं है हमारा रीथिंक करने का। संसद में बयान दिया उन्होंने, we are not going to revoke that.
नहीं, नहीं, विरोध में नहीं थी इसका, नहीं, विरोध में नहीं थी इसका क्या मतलब यह है कि हमें हकीकत को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। पैसे का काम पैसा ही करता है, इसलिए NPS में हम ऐसा कुछ प्रावधान लाके ज्यादा मुनाफा बेनिफिट दे सकते हैं क्या, वो विषय था, उसके लिए ये कमेटी बनी है। देखो, सवाल ऐसा है कि अभी जब 5 राज्यों के चुनाव है और पाँचों राज्यों में जिस प्रकार से Congress को कोई दूसरा मुद्दा बचा नहीं है, वो ओल्ड पेंशन स्कीम की तरफ जा रहे हैं, लोगों को गुमराह कर रहे हैं।
हम्म।
हम एक रिस्पॉन्सिबल पॉलिटिकल पार्टी के तहत बताना चाहते हैं कि हम NPS पे संशोधन करके ज्यादा से ज्यादा लाभ कैसा दे सके सरकारी कर्मचारी को, उसके लिए वो समीक्षा कर रही है।
हम्म। यानी कि जो वित्त आयोग के अध्यक्ष थे एनके सिंह, वो गलत कह रहे थे कि OPS अन्यायपूर्ण व्यवस्था है देश की अर्थव्यवस्था के लिए, आप ही के वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। हम्म।
देखिए, OPS में डायरेक्ट सरकार का कमिटमेंट था पेमेंट करने का। NPS जो काफी अनेक विदेशियों देशों में भी लागू है, it is market driven, market link करके उसको बनाया गया है, जिसमें सरकार के ऊपर का बोझ कम हो जाता है। अभी आपने उसको शेयर बाजार कह दिया, वो शेयर बाजार ऐसा नहीं कह सकते आप।
हम्म।
It is a market security.
हम्म।
Market security में इन्वेस्ट करके ज्यादा से ज्यादा रिटर्न्स कमा के वो देना चाहिए।
लेकिन वो मार्केट फ्लक्चुएट होगा तो पेंशन फ्लक्चुएट होगी ना विश्वास जी, मार्केट फ्लक्चुएट होगा तो पेंशन फ्लक्चुएट होगी।
अब मुद्दे ये कि अगर एक आधा देखिए, सिर्फ एकदम सही है, एकदम सही है, इसलिए वो ज्यादा भी हो सकती है।
हम्म।
जब ये कंसेप्ट मैच्योर हो जाएगा तो पेंशन हर साल बढ़ भी सकती है, मार्केट अगर फ्लक्चुएट होता है तो। विषय इसमें ऐसा है कि जैसा अगर कोई हमारा सरकारी कर्मचारी पैसा बैंक में भी रखता है तो एफडी के तहत ही रखता है, और वो एफडी के पैसा बैंक अंतोगत्वा मार्केट में लगाती है, इसलिए वो कोई गलत फाइनेंशियल प्लानिंग नहीं है।
हम्म।
विषय इतना ही है कि हम OPS दे सकते हैं क्या?
नहीं तो एक तरफ आप, एक तरफ आप OPS की, हाँ हाँ, सवाल यही है विश्वास,
नहीं, मैं समझा नहीं आप क्या कह रहे हैं।
विश्वास जी सवाल यही है कि आप NPS की भी एडवोकेसी कर रहे हैं कि भाई NPS विदेशों में लागू है, दुरुस्त व्यवस्था है, सब बढ़िया है, और आप OPS पर भी यू टर्न लेने की स्थिति में आ गए, तो पॉलिटिकल बैटल हो गया क्या ये OPS वर्सेस NPS आपके लिए भी?
यू टर्न बिल्कुल ये, ये बिल्कुल नहीं है, हमारे लिए तो उसकी जरूरत भी नहीं है।
हम्म।
हमारे पास कई मुद्दे हैं जिसके तहत हमने लोगों को फूड सिक्योरिटी दी है, मेडिकल सिक्योरिटी दी है, फाइनेंशियल सिक्योरिटी दी है, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर भी किया है। इसलिए जनता को क्या चाहिए वो तो हम दे रहे हैं, लेकिन वो OPS ही चाहिए, इसके लिए जो अभी Congress कर, कह रही है वो कतई बराबर नहीं, गलत है वो।
हम्म। हम्म।
ये 2004 में इसका पूरा विचार हो गई है और विचार के बाद ही NPS लाई गई है, और NPS लाने के बाद में अभी तक अगले 15 साल तक Congress ने कभी मुंह नहीं खोला।
हम्म।
आज उनको इलेक्शन में जीतने के लिए कोई दूसरा मुद्दा नहीं दिख रहा है, इसलिए they are just attempting it, उससे कुछ नहीं होने वाला है।
तो यानी कि NPS जब सोच विचार कर लाई गई थी तो अब उस पर सोच विचारने की दोबारा फिर जरूरत क्यों आन पड़ी?
नहीं, सोच विचार के लाने के बाद में निरंतर उसमें कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट तो हो ही सकता है ना।
हम्म
एक बार स्कीम बन गई बन गई सही। OPS में भी जैसे आपने कहा फिफ्टी परसेंट बेसिक, उसके पहले बेसिक का प्रतिशत और कुछ था, डीए लिंक नहीं था, तो ये तो इंप्रूवमेंट निरंतर होती रहती है, वो NPS में भी होगी।
तो OPS दे पाएगी केंद्र सरकार, हाँ या ना?
OPS OPS केंद्र सरकार नहीं देने देना चाहती है, वो NPS को इंप्रूव करके OPS के ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट कैसे हो, इसके लिए समीक्षा के लिए कमेटी बिठाई है, वो करेगी।
हम्म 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 OPS सरकार नहीं देना चाहती है तो ठीक है।
This video is sponsored by V-Guard.